हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं हूं आपके एजुकेटर नेहा सैनी। आज का टॉपिक है आपका components and gradients of biodiversity. देखो, कंपोनेंट्स ऑफ biodiversity आज हम डिस्कस करेंगे। तो biodiversity क्या होती है? Biodiversity includes all the species, genes, population, communities in a specific area. Okay, यानी कि एक स्पेसिफिक एरिया के अंदर कितने वेरिएशंस हैं उसकी population, communities, species and genus के अंदर, उसको हम बोलते हैं biodiversity. अब जो biodiversity मेज़र करने के लिए तीन स्पेशल स्केल्स रखे गए जो कि विटेकर ने दिए थे। विटेकर 1972 में उन्होंने डिस्क्राइब किया three terms for measuring biodiversity. वो कौन कौन सी थी आपकी? Alpha, beta and gamma diversity. Alpha, beta, gamma diversity बहुत इंपॉर्टेंट है, इनके तीनों के बीच में डिफरेंस आपको पता होना चाहिए। ओके, सो सबसे पहले डिस्कस करेंगे alpha diversity के बारे में। So alpha diversity refers to the diversity within a particular habitat or ecosystem, यानी कि कितने number of species per unit area में एक्सप्रेस्ड हो रहे हैं उनको हम बोल रहे हैं alpha diversity. एक पर्टिकुलर एरिया या पर्टिकुलर हैबिटेट के अंदर कितने नंबर ऑफ स्पीसीज हैं उसको हम बोलते हैं alpha diversity. Okay, second one है species diversity, sorry beta diversity. Okay, तो सेकंड वन है बीटा diversity. बीटा diversity का मीनिंग क्या होता है? Beta diversity is the change in the species diversity between the two ecosystem, यानी कि दो इकोसिस्टम के अंदर क्या चेंज आ रहा है स्पीसीज के अंदर, स्पीसीज diversity के अंदर, उसको हम बोलते हैं beta diversity. Okay, third one है आपकी gamma diversity. So gamma diversity क्या होती है? Gamma diversity is a measure of overall diversity for different ecosystem within a region. यानी कि अब तक जो हमने अल्फ़ा और बीटा के बारे में पढ़ा, ये जो टोटलिटी है अल्फ़ा और बीटा की, वो क्या होती है? Gamma diversity. यानी कि डिफरेंट इकोसिस्टम्स की जो diversity है किसी एक रीजन के अंदर, विद इन ए रीजन, उसको हम बोलते हैं Gamma diversity. ये जो पूरा एक रीज़न है इसके अंदर आपको डिफरेंट डिफरेंट तरह की ये क्या दिख रही हैं, डाइवर्सिटीज़ दिख रही हैं। इन सभी डाइवर्सिटीज़ की टोटलिटी को हम बोलेंगे Gamma diversity. ओके, आया समझ में? अल्फ़ा यानी कि सबसे छोटी यूनिट इसमें क्या है? अल्फ़ा है, सबसे लार्जेस्ट यूनिट इसमें गामा है। अल्फ़ा का मतलब क्या है कि एक पर्टिकुलर हैबिटेट के अंदर diversity की diversity को रेफर करना, ठीक है, यानी कि नंबर ऑफ स्पीसीज़ को देखना एक पर्टिकुलर एरिया के अंदर। बीटा diversity दो इकोसिस्टम के बीच के diversity को मेज़र करना, वो है beta. Gamma diversity overall diversity को मेज़र करना विद इन ए रीजन, यानी कि डिफरेंट डिफरेंट इकोसिस्टम्स हैं, उसमें डिफरेंट हैबिटेट्स हैं, उन सभी को मेज़र करना एक साथ, वो है आपका Gamma diversity.
ओके, आया समझ में इतना आपको कॉन्सेप्ट? अब बचता आपका सेकंड टॉपिक जो है आपका ग्रेडियंट्स। भाई ग्रेडियंट्स क्या है, वो छोटा सा टॉपिक है। देखो ये जितनी भी आपकी biodiversity है वो वेरी करती है changes in latitude and altitude, ठीक है। लैटिट्यूड और एल्टीट्यूड के चेंजेस में biodiversity वेरी करती है। सो, सबसे पहले देखेंगे लैटिट्यूड। लैटिट्यूड यानी कि जब आप पोल से इक्वेटर की तरफ जाते हो या पोल से ट्रॉपिक्स की तरफ जाते हो तो क्या होता है, स्पीसीज़ की diversity जो होती है वो रिच होती है, यानी कि इंक्रीज़ करती है, ठीक है। उसको हम बोलते हैं latitudinal gradient in species diversity, जिसमें क्या होता है स्पीसीज़ की जो रिचनेस है वो ज़्यादा रहती है। लेकिन अगर हम बात करें एल्टीट्यूड, अगर आप लोअर एल्टीट्यूड से हायर एल्टीट्यूड की तरफ जाओगे तो जो स्पीसीज़ की रिचनेस है वो क्या होती है, डिक्रीज़ करती है, ठीक है। क्योंकि जैसे हम हायर एल्टीट्यूड पे जाते हैं वहाँ पे सबसे मेजर फैक्टर है टेम्परेचर, जो कि बहुत ज़्यादा जो टेम्परेचर है वो क्या हो जाता है, ड्रॉप होने लगता है। जैसे वन थाउजेंड मीटर इंक्रीज़ करते हैं एल्टीट्यूड से तो जिससे सिक्स पॉइंट फाइव डिग्री जो है टेम्परेचर ड्रॉप हो जाता है, वो ग्रेटर सीजनल वेरिएबिलिटी आ जाती है हाई एल्टीट्यूड पे, इसकी वजह से जो स्पीसीज़ है वो रिड्यूस हो जाती हैं वहाँ पे। ओके, सो वहाँ पे जो स्पीसीज़ की वैरायटी होगी वो बहुत कम होगी। ओके, तो ये वाला जो लेसन है वो अभी यहीं पे समाप्त होता है, जिसमें आपने biodiversity के कंपोनेंट्स एंड ग्रेडियंट्स के बारे में पढ़ा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नए टॉपिक के साथ। अगर आपको लेसन्स अच्छे लग रहे हैं तो subscribe my channel Saini learning classes, like ज़रूर कर देना, शेयर भी करना और नोटिफिकेशन बेल को ऑन ज़रूर कर देना। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नए टॉपिक के साथ। Thank you.